हेलो दोस्तो हमारी चैनल में आपका स्वागत है यह वीडियो उन लोगों के लिए खास होने वाली है जो लोग डॉग लेने की सोच रहे हैं और उन्हें समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा डॉग लेना चाहिए कौन सा डॉग हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा कौन सा डॉग हमारे लिए अच्छा नहीं रहेगा दोस्तो यह वीडियो पूरा देख लें क्यूंकि यहां पर हम आपको अनेक परकार के कुत्तों के बारे में वदाएंगे दोस्तो अक्षर लोगों को समझ में नहीं आता है वो किस परकार का कुत्ता ले और जल्दबाजी में हमेशा गलत कुत्ता ले आते हैं और फिर बाद में पस्ता आते हैं लेकिन यह वीडियो देखने के बाद आपको डिसीजन लेने में बहुती आसानी होगी दोस्तो अगर आपको घर की रखवाली के लिए चाहिए या आपका घर कहीं अकेले में हो या आप चाते हैं कि आपका डॉप थोड़ा एग्रेसिव हो तो आप जर्मन सैफर ले सकते हैं ग्रेट टेल ले सकते हैं या फिर आप बॉक्षर ले सकते हैं इन तीनु डॉग ब्रीट की खाशेतिया है कि ये तीनु डॉग बहुत ही एग्रेसिव होते हैं और प्रोटेक्टिव होते हैं और बहुत ही फुर्तिले होते हैं ये नॉर्मली फ्रेंडली नहीं होते हैं मगर इनको एक प्रॉपर ट्रेनिंग मिलती है और इनके साथ समय बित सकता है तो आप रोटवेलर ले सकते हैं डावर मैन ले सकते हैं ये दोनों ही बहुत ही एग्रेशिव डॉक ब्रीड है अगर कोई पहली बार कुता खरीदने की सोच रहा है तो इनके बारे में मत सोचना क्योंकि इनको पालने के लिए एक अनुभावे मालिक की जरुरत पढ़ हैं या आपके घर में छोटे बच्चे हैं या कोई अधर पैट है आपके पास तो आप लेबराडॉर ले सकते हैं गोल्डन रिट्रीवर ले सकते हैं यह दोनों ब्रीड बहुत ही फ्रेंडली होते हैं और बहुत ही सोचलाइज होते हैं यह बच्च्यों अधर पैट और लो नहीं नहीं जगह पको जा नहाएं। अगर आप इतने बड़े डॉग नहीं मी पालना चाहते ही, आप छोटे फ्लैट में या अपार्टमेंट में रहते ही तो आप पॉमेरियन ले सकते हीं। इंडियन श्पृट ़े सकतेmarkt और पफपक ले सकते हीं। पग थोड़ा लेजी डॉग है लेकिन ये दोनों बहुती फुर्तिले होते हैं और ये वाच डॉग का बहुत अच्छा गाम करते हैं ये तीनों डॉग बहुती फ्रेंडली और फैमिलियर होते अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद